अस्सलाम वालेकुम बच्चों, उम्मीद आप बखैर होंगे। आपके असबाक का सिलसिला शुरू करते हुए आज मैं आपको पढ़ाऊँगी मोहम्मद तुफ़ैल और इनकी लिखी हुई खाका JIGAR SAHAB। ये मशहूर शायर जिगर मुरादाबादी का खाका है। जो हमारे मशहूर शायर हैं जिगर मुरादाबादी, ये उनका खाका है जो मोहम्मद तुफ़ैल ने लिखा है। मैंने आपको बताया कि खाका क्या है, ये मैं पहले चैप्टर में बता चुकी हूँ। आइए पढ़ते हैं मोहम्मद तुफ़ैल की पहले हालत ज़िंदगी पढ़ते हैं, फिर उनका लिखा हुआ खाका पढ़ूँगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उन्नीस सौ तेईस ईस्वी में इनकी पैदाइश हुई और उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में इनका इंतकाल हुआ। मोहम्मद तुफ़ैल मारूफ अदबी रिसाले माहनामा नकूश लाहौर के मदीर थे। जो अदबी रिसाला माहनामा निकलता था, यानी हर माह वाला माहनामा, यानी हर महीने निकलने वाला रिसाला नकूश जो लाहौर से निकलता था, वो इसके मदीर थे। नकूश उर्दू के मशहूर और मेयारी जरीदों में शुमार होता था। नकूश रिसाला जो था वो उर्दू के मशहूर और मेयारी जरीदों में शुमार होता था इसका। नकूश का एक अहम इम्तियाज़ इसके ज़ख़ीम ख़ास नंबरों की वजह वजह से है। आप बीती number, Lahore number, Manto number, Patras number, शख्सियात नंबर और सबसे ज़्यादा रसूल नंबर की वजह से हमारी अदबी सहाफ़त की तारीख़ में नकूश का मर्तबा बहुत बुलंद है। नकूश उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी से जून उन्नीस सौ छियासी ईस्वी तक मोहम्मद तुफ़ैल की अदालत में शाये होता रहा। नकूश का इसलिए ज़्यादा मर्तबा था क्योंकि उसमें क्या होता था, आप बीती नंबर भी था, लाहौर नंबर भी छपता था, मंटू नंबर भी छपता था और पितरस नंबर, शख्सियात नंबर और सबसे ज़्यादा रसूल नंबर की वजह से क्या है, ये अदबी सहाफ़त में सबसे ज़्यादा इसका मर्तबा बुलंद था। और नकूश जो रिसाला था वो उन्नीस सौ अड़तालीस से उन्नीस सौ छियासी ईस्वी तक शाये होता रहा मोहम्मद तुफ़ैल की अदालत में। मोहम्मद तुफ़ैल एक अच्छे मदीर होने के साथ साथ एक कामयाब खाका निगार भी थे। इनके लिखे हुए खाकों के मजमुए मखदूमी, मुहब्बी, मुअज़्ज़म, मुकर्रम, मोहतरम, आप, जनाब और साहब के नामों से किताबी सूरत में शाये हो चुके हैं। ये सब इनके खाके के मजमुए हैं। कौन है? मखदूमी, मुहब्बी, मुअज़्ज़म, मुकर्रम, मोहतरम, आप, जनाब और साहब के नामों से किताबी सूरत में शाये हो चुके हैं। मोहम्मद तुफ़ैल का मुशाहिदा गहरा था।
साफ गोई, बेबाकी और बयान की रवानी इनकी तहरीरों के औसाफ हैं। खाका जिगर साहब मोहम्मद तुफ़ैल की किताब साहब से माखूज़ है। जो जिगर साहब खाका हम पढ़ रहे हैं, मोहम्मद तुफ़ैल की किताब साहब से माखूज़ है। ये साहब इनकी जो किताब है उसी से कुछ हिस्सा इनका लिया गया है। जिगर साहब जो खाका है किसका लिखा हुआ है? जिगर मुरादाबादी जो मशहूर शायर हैं उनका लिखा हुआ खाका है। आइए शुरू करते हैं। टकाटक दोपहरी थी, यानी बहुत तेज़ दोपहर थी, वो भी लखनऊ की। तेज़ धूप थी दोपहर की और वो भी लखनऊ की। मैं खूब मज़े से सोया हुआ था, इसलिए कि पंखा और पसीना साथ साथ चल रहे थे। अहले लखनऊ की तरह से ना धूप में लताफ़त थी ना नज़ाकत, क्योंकि लखनऊ वाले में बहुत नज़ाकत होती है, लेकिन इसके यहाँ के धूप में क्या है, न नज़ाकत थी और न लताफ़त, यानी लुत्फ़ नहीं था, मज़ा नहीं था। ना जाने अल्लाह मियाँ ने धूप के सिलसिले में लखनऊ वाले के शायराना मिजाज का ख्याल क्यों नहीं रखा, क्योंकि लखनऊ वाले बहुत शायराना मिजाज होते हैं, लेकिन धूप में ऐसी कोई भी शायराना मिजाज नहीं थी। धूप के साथ लू भी सोने पे सुहागा। हालांकि चाहिए ये था कि वहाँ के रहने वालों के मजाक के मुताबिक हल्की सी धूप होती, जिसे अहले मजाक प्यार में धूपिया कहते। अब लखनऊ वाले क्या थे, बहुत नज़ाकत पसंद थे, इसलिए धूप भी थोड़ी हल्की सी होनी चाहिए, जिसे लोग मजाक से क्या कहते हैं, धूपिया कहते। लखनऊ की सरज़मीन ही ऐसी है कि वहाँ आपको कदम कदम पर शायर मिलेंगे। बाज़ दानिश्वरों का ख्याल है कि वहाँ सब सोते और जागते में शेर ही कहते हैं और शेर ही सुनते हैं। वहाँ पहुँचकर मुझ पर भी ये असर हुआ कि सोते ही सोते शेर सुने। इनमें से एक शेर मैं आपको बला तरन्नुम सुनाता हूँ। अल्लाह अगर तौफीक ना दे, इंसान के बस का काम नहीं, फैज़ान मोहब्बत आम सही, इरफान मोहब्बत आम नहीं। मैं बेदार होने के मूड में नहीं ना था, लेकिन इस शेर के साथ जो तरन्नुम था उसने कुछ कुछ आंखें खोल दी। फिर दूसरा शेर नीम बेदराजी बेदारी की हालत में आधा सुना, आधा औंग गया। तीसरे शेर ने खासा चौंका दिया। रफ्ता रफ्ता नींद गायब थी और मैं बेदार। पहले ख्याल आया कि शौकत थानवी साहब अपने इशार जिगर जिगर साहब की लय में पढ़ रहे हैं, इसलिए इन दोनों मेरा क़याम शौकत साहब के यहाँ था, क्योंकि इन दोनों हमारे जो मुसन्निफ़ हैं उनका क़याम शौकत साहब के यहाँ था। लेकिन इस बात का फ़ैसला जल्द ही कर लेना पड़ा कि इशार जिगर साहब ही के हैं। इतने में शौकत साहब ने आवाज़ दी, भाई तुफ़ैल जाग रहे हो, इधर आओ तुम्हें एक चीज़ दिखाएं। मैं उठकर दूसरे कमरे में आया तो चीज़ के बजाय GIGAR साहब को देखा। शौकत साहब ने GIGAR की तरफ इशारा करके कहा, आप इन्हें जानते हैं? जी हाँ। शौकत साहब को मेरा सिर्फ जी हाँ कहना पसंद ना आया, इसलिए उन्होंने बात बढ़ाई, भला कौन है? जवाबन गुजारिश की कि इन्हें तो सब जानते हैं, लेकिन ये सबको नहीं जानते। इस पर GIGAR साहब के चेहरे पर दबी दबी मुस्कुराहट खेल गई और शौकत साहब से मेरे मुतालिक पूछा, आपकी तारीफ़? मैंने सोचा कि मेरा तारुफ़ कोई दूसरा क्यों कराए। अपना भरम ये कहकर रख लेना चाहा कि मेरा नाम मोहम्मद तुफ़ैल है। ये था मेरा GIGAR साहब से पहला बाकायदा तारुफ़। GIGAR साहब के शेरी कारनामे अमिट है। अमिट है यानी बेइंतहा है, मिटने वाला नहीं है। GIGAR साहब ने ख़ुद अपने हाथ से शेरी अदब की तारीख़ में अपना नाम जली हरूफ से लिख दिया, यानी जली हरूफ यानी रोशन हरूफ से अपना नाम लिख दिया, मोटे हरूफ से समझिए। और ये किसी के मिटाए मिटने वाला नहीं। अच्छा इंसान ही अच्छे शेर कह सकता है, ये बात किसी और के लिए सही हो या ना हो। GIGAR साहब के सिलसिले में गलत नहीं कि सच्चे शायरों का शायर का माहौल से मुतासिर होना लाजिम है। GIGAR साहब की सोच और इसके इजहार और अमल में तजाद नहीं। खोज लगाने से कोई ना कोई कमज़ोरी उनमें मिल ही जाएगी। मैं भी नहीं चाहता कि हम अच्छे भले इंसान को फरिश्ता कहकर इसकी तजलील करें, लेकिन खोज लगाने की ज़रूरत ही क्या है। अगर खोज लगाना ही है तो मुकाबलतन खोज लगाइए और फिर देखें कि GIGAR साहब कितने ऊंचे मुकाम पर हैं। GIGAR साहब बड़े खुश मजाक हैं, हर वक्त बकरात बने बैठे रहते हैं। दोस्तों को देखकर खिल और खुल जाते हैं। बातों बातों में कोई ना कोई फ़करा चिपका देंगे, फिर खिला खिलाकर हंसेंगे, फिर ज़रा सी हंसी को रोकेंगे और ऊँ कहकर फिर हंसेंगे और खूब हंसेंगे। एक महफिल में GIGAR साहब शेर सुना रहे थे और एक साहब ने बेनियाज से बैठे थे। एक शेर पर उन्होंने एकाएकी और बेसाख्ता दाद दे डाली। GIGAR साहब उनकी तरफ मुतवज्जा हुए और कहा, आपके पास कलम है, क्या कीजिएगा? मेरे इस शेर में ज़रूर कोई ख़राबी है, वरना आप दाद ना देते, इसलिए इसे अपने दीवान से खारिज करना चाहता हूँ। GIGAR साहब रोज़ बरोज़ फ़लसफ़ी और वलीउल्लाह बनते जा रहे हैं। हर बात का फ़लसफ़ियाना रंग में सोचेंगे, मजहबी रंग में इस पर तबसरा करेंगे।
GIGAR साहब अपनी बातों में बाज़ औक़ात ऐसे डूब जाते हैं कि दूसरे के पल्ले कुछ नहीं पड़ता। अगर दूसरे के पल्ले कुछ पड़ गया तो मज़ा आ गया। इनकी बातें गज़ल के शेर होती हैं। जिस तरह गज़ल के शोरा अपने मफ़हूम के एतबार से इलाहिदा इलाहिदा हैसियत रखते हैं, उसी तरह GIGAR साहब की बातों का मसला है। गुफ्तगू में इज़ाफ़तों का कसरत से इस्तेमाल करते हैं, जिससे ये मालूम होता है कि बातें किसी पढ़े लिखे इंसान से हो रही हैं। इन्हें इस बात का बड़ा सदमा है कि लोग इनकी दावतें करते हैं और फिर कीमत वसूल करने के लिए इनसे शेरों की फरमाइश करते हैं। अगर इनकी कोई चीज़ चोरी हो जाए तो ये कहते हैं कि अगर चोर साहब मुझसे पूछ लेते कि GIGAR साहब मुझे आप फल की फ़लाँ चीज़ की ज़रूरत है, तो मैं चोर साहब से कहता कि ले जाओ। GIGAR साहब अव्वल तो बहुत कम लोगों को ख़त लिखते हैं। जिन्हें लिखते हैं इनमें से हर एक के ख़त का मज़मून करीब करीब यकसा होता है। वही खुलूस, वही मोहब्बत, वही यगानगी हर एक से एक सतह पर मिलेंगे। ख्वाह कोई गवर्नर जनरल हो, ख्वाह मामूली क्लर्क, ये बात हर एक में कहाँ। मशरिक़ियत इनकी रगो वपे में मुअज्जन है। किसी के यहाँ मिलने जाएंगे तो इसके बच्चों के लिए मिठाई, फल या खिलौने ले जाएंगे। तबीयत में जमाव नहीं, ज़रा से ख़िलाफ़ तबीयत बात हुई तो समझिए आई शामत। अहबाब से मिलने में पहल करते हैं। GIGAR साहब घर के बजाय सफ़र में रहते हैं। उन्होंने इतना सफ़र किया होगा कि अगर वो तमाम आदाद शुमार जमा कर लिए जाए तो मजमूई हैसियत से उन्होंने मुतअद्दिद बार तमाम दुनिया का सफ़र कर लिया होगा। GIGAR साहब हर बात में नफासत पसंद है। नफासत इनकी ज़िंदगी है। बज़ाहिर इनकी नफासत पर कोई ज़िंदगी नहीं बरसती। यही वजह है कि किसी ने पहली बार उन्हें किसी मुशायरे में पढ़ते सुना तो इसने बा आवाज़ बुलंद कहा, जितनी बदसूरत हैं पढ़ते हुए उतने ही खूबसूरत मालूम होते हैं। अलबत्ता जिनकी नज़रें उनके चेहरे से हट कर इनके दिल को भी टटोल आती है, वो चेहरे के भद्दे से स्याह रंग को भूल जाते हैं। GIGAR साहब बड़ी भूल भुलैया हैं, उन्हें कोई बात याद नहीं रहती। आपका इनका हफ्तों साथ हो जाए, इत्तफाक से दरमियान में दो चार बरस मुलाकात ना हो तो वो आपको करीब करीब भूल जाएंगे। दोबारा मुलाकात पर जब आप इनसे कहेंगे कि GIGAR साहब पहचाना, तो वो कहेंगे भाई कुछ आंखें मानूस हैं, इस वक्त याद नहीं आ रहा है कि कहाँ मुलाकात हुई थी।
अब उन्होंने याददाश्त का ये तरीक़ा निकाला है कि एक डायरी पर लिखते रहते हैं, लेकिन बुरा हो याददाश्त का कि अब ये भी पता नहीं कि डायरी कहाँ रखी है। हिफ्ज़ मा तक़द्दम के लिए वो अरसे से अपने साथ एक मददगार रखते हैं। इसके बावजूद वो सब कुछ भूल जाते हैं। इनके यूँ खोए खोए रहने से कई लोग नाजायज़ फ़ायदा उठाते हैं। ये अपनी सैकड़ों चीज़ें गुम करते रहते हैं। एक दफ़ा का ज़िक्र है कि मैंने लखनऊ में ये बात सुनी कि कल GIGAR SAHAB का बटुआ गुम हो गया और इसमें हज़ार बारह सौ रुपये थे। चुनांचा भोपाल हाउस इस हादसे के अफसोस के लिए पहुंचा और पूछा, आपको कुछ मालूम नहीं कि बटुआ कैसे और कहाँ गुम हुआ? कहने लगे, मुझे सब कुछ मालूम है। कल एक साहब से चलते चलते मुलाकात हुई थी, उन्होंने बड़ी नियाज़मंदी का इजहार किया। मैंने सोचा कोई मिलने वाला होगा। बाज़ार से कुछ सौदा सल्फ ख़रीदा, फिर तांगे में बैठे और यहाँ आए। रास्ते में साहब ने मेरी जेब से कुछ निकाला। मैंने सोचा मुझे कुछ बदगुमानी हुई है, ये बात नहीं हो सकती। जब जेब को टटोला तो बटुआ गायब था। मैंने अपना बटुआ इनके पास अपनी आंखों से भी देख लिया, लेकिन मैंने इनसे कुछ नहीं कहा। मैंने पूछा क्यों? कहने लगा, अरे मैं अगर मैं उनसे ये कहता कि मेरा बटुआ आपने चुरा लिया है तो उस वक्त जो उसे पशेमानी होती वो मुझसे ना देखी जाती। दास्तान खामखा तवील हो गई, वरना बात तो दो सतरों में हो सकती थी। वो यूं कि GIGAR SAHAB की शख्सियत ने मुझे बहैसियत इंसान के इतना मुतासिर किया है कि ऐसे लोगों की तादाद उंगलियों पर गिनी जा सकती है। ये मेरी भी बदकिस्मती है और माहौल की भी, क्योंकि ऐसे लोग बहुत कम मिलते हैं। और ये GIGAR SAHAB का खाका किसने लिखा है? मोहम्मद तुफ़ैल ने लिखा है और ये एक खाका है। आपको ये भी लिखने आ सकता है क्वेश्चन में कि ये क्या है, अफसाना है, नावल है या खाका है। तो ये एक खाका है। आइए पहले पढ़ते हैं खुलासा। GIGAR SAHAB का खुलासा। मशहूर रिसाला नशूक नकूश लाहौर के मुदीर मोहम्मद तुफ़ैल एक अच्छे एडिटर होने के साथ साथ एक कामयाब खाका निगार थे। उन्होंने अपने दौर के बहुत से अदीबों, शायरों, नक़ादों और दोस्तों के खाके लिखे हैं। इन्हीं में से एक खाका मशहूर शायर GIGAR मुरादाबादी का है। ये खाका लखनऊ की एक गर्म दोपहर से शुरू होता है। मोहम्मद तुफ़ैल शौकत थानवी के घर में दोपहर को सो रहे थे कि सोते सोते उन्होंने शेर सुने। पहला शेर ये है: अल्लाह अगर तौफीक ना दे तो इंसान के बस का काम नहीं। फैज़ान मोहब्बत आम सही, इरफान मोहब्बत आम नहीं। तुफ़ैल साहब बेदार हुए तो देखा कि शौकत थानवी के साथ जिगर साहब कमरे में मौजूद हैं और अपने इशार तरन्नुम से पढ़ रहे हैं। ये था जिगर साहब से पहला बाकायदा तारुफ। तुफ़ैल कहते हैं कि जिगर साहब के शेरी कारनामे अमीट हैं। जिगर साहब ने ख़ुद अपने हाथ से शेरी अदब की तारीख़ में अपना नाम जली हरूफ से लिख दिया है और ये किसी के मिटाने, मिटने वाला नहीं। अच्छा इंसान ही अच्छा शेर कह सकता है। सच्चे शायर का माहौल से मुतासर होना लाजमी है। तुफ़ैल साहब ने जिगर साहब की को जिस तरह देखा और परखा, इसके मुताबिक जिगर साहब रोज़ बरोज़ फ़लसफ़ी और वली अल्लाह बनते जा रहे हैं। हर बात को फ़लसफ़ियाना रंग में सोचेंगे, मजहबी रंग में इस पर तबसरा करेंगे। जिगर साहब बड़े खुश मिजाज हैं और हर वक्त बकरात बने बैठे रहते हैं। दोस्तों को देखकर खिल और खुल जाते हैं। बातों बातों में कोई ना कोई फ़करा चिपका देंगे, फिर खिलखिलाकर हंसेंगे। इनकी बातें गज़ल के शेर की तरह होती हैं। जिस तरह गज़ल के शेर अपने मफहूम के एतबार से इलाहदा इलाहदा हैसियत रखते हैं, इसी तरह जिगर साहब की बातों का सिलसिला है। इन्हें इस बात का बड़ा सदमा है कि लोग इनकी दावतें करते हैं और फिर कीमत वसूल करने के लिए इनसे शेरों की फरमाइश करते हैं। अगर इनकी कोई चीज़ चोरी हो जाए तो ये कहते हैं कि अगर चोर साहब मुझसे पूछ लेते कि जिगर साहब मुझे आपकी फ़लाँ चीज़ की ज़रूरत है तो मैं चोर साहब से कहता कि ले जाओ। जिगर साहब अव्वल तो बहुत कम ख़त लिखते हैं। इनमें से हर एक ख़त के, ख़त का मजमून करीब करीब यकसा है। वही खलूस, वही मोहब्बत, वही यगानगी हर एक से एक सतह पर मिलेंगे। ख्वाह कोई गवर्नर जनरल हो, ख्वाह मामूली क्लर्क। किसी के यहाँ चले जाएंगे तो इसके बच्चों के लिए मिठाई, फल या खिलौने ले जाएंगे। तबीयत में जमाव नहीं। ज़रा सी खिलाफ तबीयत बात हुई तो समझिए शामत आ गई। जिगर साहब बड़ी भूल भुलैया हैं, इन्हें कोई बात याद नहीं रहती। आपका इनके हफ्तों से साथ हो जाए, इत्तफाक से दरमियान में दो चार बरस मुलाकात ना हो तो वो आपको करीब करीब भूल जाएंगे। उन्होंने याददाश्त का ये तरीक़ा निकाला है कि एक डायरी पर लिखते रहते हैं, लेकिन बुरा हो या याददाश्त का कि अब ये भी पता नहीं कि डायरी कहाँ रखी है। इनके खोए खोए रहने से कई लोग नाजायज़ फ़ायदा उठाते हैं। एक बार जिगर साहब का बटुआ गुम हो गया, इसमें हज़ार बारह सौ रुपये थे।
ये बटुआ गुम नहीं हुआ था, बल्कि तांगे में साथ बैठे हुए इनके एक शनासा ने जेब से निकाला था। ये बात GULZAR-E-URDU साहब ने ख़ुद बताई और फिर ख़ुद ही कहा कि मैंने उन्हें बटुआ चुराते देख लिया था। अगर इस वक्त इनसे कहता कि आपने मेरा बटुआ चुरा लिया है तो इस वक्त जो उसे पशेमानी होती वो मुझसे ना देखी जाती। ऐसे थे GULZAR-E-URDU साहब। आइए अब मश्क़ी सवाल जवाब देखते हैं। बच्चों, मेरी तबीयत नासाज है, इस वजह से हमारी आवाज़ थोड़ी भारी है। सवाल नंबर एक है कि खाका निगार पहली मर्तबा GULZAR-E-URDU साहब से किस तरह मुतारिफ़ हुआ? ये आपका बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। जवाब लिखेंगे कि खाका निगार की GULZAR-E-URDU साहब से पहली मुलाकात लखनऊ में हुई थी, जब वो गर्मी के मौसम में एक दोपहर को शौकत थानवी के घर पर सो रहे थे। शौकत थानवी GULZAR-E-URDU साहब को इसके कमरे में लाए और GULZAR-E-URDU साहब अपने इशार तरन्नुम से पढ़ रहे थे। इनकी आवाज़ से खाका निगार ने बेदार होते हुए देखा कि GULZAR-E-URDU साहब के चेहरे पर दबी दबी मुस्कुराहट खेल रही है। उन्होंने शौकत थानवी से इनके मुतालिक पूछा तो खाका निगार ने खुद आगे बढ़कर अपना तारुफ़ कराया, मेरा नाम मोहम्मद तुफैल है। सवाल दो है, लखनऊ की सरज़मीन के मुतालिक खा, खाका निगार ने क्या बात कही है? तो जवाब लिखेंगे, लखनऊ की सरज़मीन ही ऐसी है कि वहाँ आपको कदम कदम पर शायर मिलेंगे। बाज़ दानिश्वरों का ख्याल है कि वहाँ सब सोते और जागते में शेर ही कहते हैं और शेर ही सुनते हैं। सवाल तीन है, खाका निगार ने क्यों कहा कि GULZAR-E-URDU साहब की बातें गज़ल के शेर होती हैं? जवाब लिखेंगे, गज़ल का हर शेर अपने मफहूम के एतबार से अलहदा अलहदा हैसियत रखता है। इसी तरह GULZAR-E-URDU साहब की बातें हैं कि वो एक जैसी बातें नहीं करते, बल्कि मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पर लतीफ़ गुफ्तगू करते हैं। वो अपनी बातों में इस कदर डूब जाते हैं कि दूसरे के पल्ले कुछ नहीं पड़ता। अगर दूसरे के पल्ले कुछ पड़ गया तो मज़ा आ गया, जिस तरह गज़ल के शेर सुनकर मज़ा आता है। सवाल चार है, GULZAR-E-URDU साहब की शख्सियत के किस पहलू से आप मुतासिर हुए, बयान कीजिए। अब इनकी शख्सियत के बारे में ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि इनकी शख्सियत के बारे में आप कैसे मुतासिर हुए। जवाब लिखेंगे, GULZAR-E-URDU साहब बला के वज़ादार, रवादार इंसान और इंसान दोस्त हैं। वो एहतराम आदमियत के कायल हैं। इसके खाके के आखिर में खाका निगार ने GULZAR-E-URDU साहब के बटुआ गुम होने का जिक्र किया है। GULZAR-E-URDU साहब का बयान है कि कल एक साहब से चलते चलते मुलाकात हुई। उन्होंने बड़ी न्याज़मंदी का इजहार किया। मैंने सोचा कोई मिलने वाला होगा। बाज़ार से कुछ सौदा सल्फ ख़रीदा, फिर तांगे में बैठे और यहाँ आए। रास्ता में इन साहब ने मेरी जेब से कुछ निकाला। मैंने सोचा कि कुछ बदगुमानी हुई है। ये बात नहीं हो सकती। जब जेब को टटोला तो बटुआ गायब था। मैंने अपना बटुआ इनके पास अपनी आंखों से भी देख लिया, लेकिन मैंने इनसे कुछ नहीं कहा। अगर मैं इनसे ये कहता कि मेरा बटुआ आपने चुरा लिया है तो इस वक्त जो इन्हें पशेमानी होती वो मुझसे ना देखी जाती। GULZAR-E-URDU की शख्सियत का ये पहलू बहुत मुतासिर कुन है। वाकई ये पहलू जो है बहुत मुतासिर कुन है, क्योंकि अगर हमारा कोई चीज़ खो जाएगा तो अगर कोई हम किसी को देख लें कि ये मेरा चीज़ ले ले तो हम तो फ़ौरन उससे छीन लेंगे, लेकिन हमारे जो GULZAR-E-URDU साहब थे उन्होंने कुछ नहीं कहा और वो चुप रहे। ये शख्सियत इनके बहुत ही मुतासिर कुन है। ठीक है बच्चों, उम्मीद है ये आपको ज़रूर समझ में आया होगा ये चैप्टर। आप एक से दो बार इसे ज़रूर पढ़ें ताकि आपको एक एक सवालों के जवाब देना आसान हो जाए, और अपने दोस्तों को ये ज़रूर शेयर करें ताकि आपके दोस्त भी इससे फ़ायदा हासिल कर सकें। अगर आपको पसंद आए तो एक लाइक करें और अगर हमारे चैनल पर आप नए हैं तो एक सब्सक्राइब ज़रूर करें। अल्लाह हाफिज़।